अगला क्वेश्चन है हमारा, देखो इस क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन बोर्ड एक बोर्ड परीक्षा 2023 में पूछा गया है, ठीक है ना। तो वैसे इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन। अब देखो इसको समझते हैं, ठीक है। वृत्त की वह जीवा, वृत्त की वह जीवा जिसकी लंबाई वृत्त की त्रिज्या से दुगनी हो कहलाती है। मतलब वृत्त की उस जीवा की लंबाई बतानी है अपनों को जो वृत्त की त्रिज्या से दुगनी हो, उसे क्या कहते हैं, ठीक है, ये बताएंगे। तो सबसे पहले तो देखो वृत्त क्या होता है, जीवा क्या होती है, त्रिज्या क्या होती है, ठीक है, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ मैं आपको, ठीक है। तो देखो सबसे पहले ये जो आकृति होती है ना, गोल गोल आकृति, इसको अपन क्या बोलते हैं, वृत्त बोलते हैं, ठीक है, वृत्त। अब देखो वृत्त के बीच में बिल्कुल सेंटर में जो बिंदु होता है ना, उसको सेंटर ही बोलते हैं, ठीक है, केंद्र बोलते हैं इसको, सेंटर इंग्लिश में बोलते हैं और केंद्र हिंदी में। तो ये जो केंद्र से ये जो लाइन बनाई ना, इसको परिधि बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, परिधि। तो ये पूरा तो वैसे वृत्त है, ये, ये है अपनी परिधि, ये क्या है, परिधि, ठीक है ना, ये परिधि, इसको बोलते हैं अपन केंद्र, ठीक है। अब जो केंद्र से लेके परिधि तक की जो दूरी है, इसको बोलते हैं त्रिज्या। तो त्रिज्या क्या होती है, देखो त्रिज्या होती है केंद्र से परिधि तक की दूरी, वो त्रिज्या होती है, ठीक है। अब देखो त्रिज्या के बाद मैं तुम्हें बताता हूँ, देखो मैंने परिधि बता दी आपको। परिधि क्या होती है, वृत्त की जो बाउंड्री होती है ना उसको परिधि बोलते हैं। वृत्त की बाउंड्री को क्या बोलते हैं, परिधि। और जो वृत्त के जो बीच में होता है ना उसको केंद्र बोलते हैं, ठीक है। और त्रिज्या किसको बोलते हैं, केंद्र से लेके परिधि तक की दूरी को त्रिज्या बोलते हैं। अब देखो व्यास, व्यास क्या होता है वो समझा देता हूँ मैं। व्यास, व्यास होता है त्रिज्या का दुगना। जो त्रिज्या का जो दुगना होता है ना, त्रिज्या का दुगना, दुगना क्या होता है, व्यास होता है, ठीक है। जो, जो केंद्र से होकर गुजरे, ठीक है, तो त्रिज्या का जो दुगना होता है ना वो व्यास होता है जो केंद्र से होकर गुजरे। ये इंपॉर्टेंट लाइन देखो मैं समझाता हूँ। जैसे ये देखो, ये अपना वृत्त है, ये अपना केंद्र है, ये अपनी त्रिज्या है। अब त्रिज्या का दुगना, तो ये दुगना कर दिया मैंने, ठीक है। तो यहाँ से लेके जो यहाँ तक की जो दूरी है ना, ये क्या है, व्यास है। ये क्या है, व्यास है, ठीक है। अब देखो अपनों ने परिधि बता दी मैंने। परिधि क्या होती है, वृत्त की जो बाउंड्री होती है उसको परिधि बोलते हैं। केंद्र क्या होता है, जो वृत्त के जो बीच में होता है उसको केंद्र बोलते हैं। त्रिज्या क्या होती है, त्रिज्या केंद्र से लेके परिधि तक की दूरी होती है। व्यास क्या होता है, व्यास त्रिज्या का दुगना होता है और जो केंद्र से होके गुजरे, ठीक है, उसको व्यास बोलते हैं। अब इसके बाद थोड़ा सा अपन आगे बढ़ते हैं तो मैं आपको बताता हूँ जीवा के बारे में। किसके बारे में, जीवा, जीवा, ठीक है, बड़ी की मात्रा लगाना था, जीवा, ठीक है, जीवा। देखो, ठीक है, अब वृत्त को, वृत्त को दो बिंदु पर, वृत्त को, ठीक है, वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाला वाली रेखा, वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा जो होगी ना उसको क्या बोलते हैं, जीवा। रेखा जीवा कहलाती है, ठीक है। जैसे समझना, जैसे मैंने कोई ये कोई वृत्त बनाया, ठीक है, अब ये इसका केंद्र है, ये केंद्र है, ये परिधि हो गई, यहाँ से लेके यहाँ तक परिधि से केंद्र तक के बीच की जो दूरी होती है उसको त्रिज्या बोलते हैं, और त्रिज्या का दुगना और जो केंद्र से होकर गुजरे उसको व्यास बोलते हैं। अब अपनी जीवा, जीवा क्या होती है, वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा जीवा कहलाती है। जिसे मैंने एक ऐसे रेखा खींच दी, ठीक है, ये कोई रेखा खींच दी, अब यहाँ पे एक बिंदु हो गया और यहाँ पे एक बिंदु हो गया, वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद किया ना इसने, तो ये इसको मान लिया मैंने ए और इसको मान लिया मैंने बी, ठीक है। तो ये जो ए बी है ना, ये ए बी क्या है अपनी जीवा है, तो ए बी क्या है, जीवा है, जो वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करे, जो वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करे, ठीक है। अब देखो जीवा तो और भी हो सकती है, जैसे ये देखो एक वृत्त ये बना लिया, ये इसका केंद्र है, तो जीवा तो ये भी हो सकती है, ये भी एक जीवा ही है, वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। और देखो ये केंद्र है। अब ये भी जीवा है जो केंद्र से होकर गुजरे और वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करे, ठीक है। ये भी जीवा ही है, पर इसको एक अलग नाम दे दिया, इसको व्यास नाम दे दिया। इसको क्या नाम दे दिया अपनों ने? व्यास, क्योंकि ये त्रिज्या का दुगना होता है तो इसको अलग नाम दे दिया व्यास। और ये जो जीवा होती है ना, ये जो केंद्र से होकर गुजरती है उसको व्यास बोलते हैं। ये सबसे बड़ी जीवा होती है, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा, ठीक है। तो अपनों ने देखो क्या क्या पढ़ा है, केंद्र पढ़ा है जो वृत्त के बीचों बीच होता है उसको सेंटर को क्या बोलते हैं? केंद्र, ठीक है। उसके बाद अपनों ने परिधि पढ़ा, परिधि मतलब वृत्त की जो बाउंड्री होती है उसको परिधि बोलते हैं। उसके बाद त्रिज्या, त्रिज्या क्या पढ़ी अपनों ने? वृत्त की परिधि से केंद्र तक की जो दूरी होती है, केंद्र से परिधि के बीच की दूरी त्रिज्या होती है। अब त्रिज्या के बाद पढ़ा अपनों ने व्यास। व्यास क्या होता है? त्रिज्या का दुगना होता है, जो केंद्र से होकर गुजरे वो व्यास होता है। जीवा, वृत्त को दो बिंदु पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा जीवा कहलाती है, ठीक है। और सबसे बड़ी जो जीवा होती है ना उसको क्या बोलते हैं? वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को क्या बोलते हैं? व्यास बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि वो केंद्र से गुजर जाती है तो उसको व्यास बन जाती है वो। तो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है? व्यास होती है, ठीक है। अब अपना क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखो आप क्वेश्चन खुद कर सकते हो, आई होप मुझे लगता है आपने कर दिया होगा ये क्वेश्चन अब तो पूरा। देखो, वृत्त की वह जीवा जिसकी लंबाई वृत्त की त्रिज्या से दुगनी हो, वृत्त की त्रिज्या से दुगनी हो, वृत्त की वह जीवा जिसकी लंबाई वृत्त की त्रिज्या से दुगनी हो कहलाती है, क्या कहलाती है? व्यास। क्या कहलाती है? व्यास। मैंने बताया ना आपको, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है? व्यास ही होती है, ठीक है। और जो त्रिज्या की दुगनी होती है लंबाई में। तो आई होप आपको पूरा क्लियरली समझ में आ गया होगा। Thank you.